नमस्कार शिक्षार्थियों, Yoga Teachers Training Programme में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप पिछले काफ़ी समय से योग टीचर से संबंधित जो भी आपका पाठ्यक्रम रहा है उसमें आपने षटकर्म और सूक्ष्म क्रियाओं तक आपने पढ़ा। सूक्ष्म क्रियाएँ जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, योग आसन से पहले की ये क्रियाएँ हैं। योग आसन में आने से पहले अपने आप को कम से कम उस पोजीशन में लाना होता है, उसके लिए हम योग क्रियाएँ करते हैं। और सूक्ष्म यौगिक जो क्रियाएँ हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, उनका भी एक अलग महत्व है। साथ में बहुत सारे वो आपको लाभ भी देती हैं। ये बहुत सारे लोग योग आसन नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनकी बॉडी काफ़ी फ्लेक्सिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा रिजिड है, तो ऐसी सिचुएशन में वो पहले यौगिक सूक्ष्म क्रियाएँ कर सकते हैं। वैसे भी कभी आप देखिए, सो करके जब आप जागते हैं और जागने के पश्चात जब आप नृत्य कर्म करने के पश्चात में योग करने के लिए, योग अभ्यास करने के लिए जब आप तैयार होते हैं तो सबसे पहले आप वार्म अप करते हैं, यौगिक सूक्ष्म क्रियाएँ यानी करते हैं, ताकि आपकी जो बॉडी है, आपकी जो शरीर की स्थिति है वो इतनी फ्लेक्सिबल हो जाए कि आप किसी भी आसन को आसानी से कर सकें। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है योगासन, जो आपके पाठ्यक्रम की आठवीं यूनिट है, यानी यूनिट नंबर एट में योगासन आप पढ़ रहे हैं। तो योगासन पर आज हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ हम स्टूडियो में मौजूद हैं श्री अनिल आर्या जी, जो अमिटी यूनिवर्सिटी में जो योग सेंटर है उसके योग इंस्ट्रक्टर हैं। मैं अनिल जी का स्वागत करता हूं। अनिल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार।
तो अनिल जी, आज हम बात करेंगे अपने जो हमारे शिक्षार्थी हैं उनके साथ में योग आसन पर, और योग आसन कितना महत्वपूर्ण है और योग आसन के अंतर्गत क्या बताया गया है, योग आसन का क्या अर्थ है, इन सब चीज़ों पर आज हम चर्चा करेंगे।
जैसा कि सर ने आज कहा है कि आज हम योगासन पे चर्चा कर रहे हैं, तो आसन का मतलब है स्थिरता। महर्षि पतंजलि कहते हैं स्थिर सुखम आसनम, यानी किसी भी कार्य को या किसी भी क्रिया को करते हुए हमारे अंतर्गत स्थिरता को होना बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि बिना स्थिरता और बिना सजगता के हम उस आसन को पूर्ण नहीं कर सकते हैं। तो आसन का मतलब है स्थिरता, जैसे कि महर्षि पतंजलि कह रहे हैं स्थिर सुखम आसनम, तो उसी की चर्चा करते हुए सर ने हमें आज ये बताया।
सबसे पहले हम बात करते हैं आसन की। तो आसन शब्द संस्कृत भाषा की अस धातु से बना है।
जिसके दो अर्थ हैं, बैठने का स्थान, यानी जिस स्थान पर आप चटाई, दरी आदि के साथ बैठते हैं उसको भी हम आसन कहते हैं। और शारीरिक अवस्था अर्थात बैठने की विशेष प्रक्रिया एक दूसरे अर्थ से तात्पर्य है, यानी कि शरीर, मन, आत्मा की संयुक्त अवस्था जिस पर स्थिर हो जाना और सुख की अनुभूति महसूस करना, इस स्थिति को भी आसन कहते हैं। तो आसन जैसा कि नाम से आप इतना तो समझते ही हैं कि योगासन यानी पद्मासन है, ताड़ासन है, तिर्यक ताड़ासन है, तो इन सबको आसन का जो नाम दिया गया है वो इसी वजह से विशेष जो अवस्था है हमारे शरीर की उसके हिसाब से इनको नाम दिया गया है। महर्षि पतंजलि जो कहते हैं, हम यदि उस पर चर्चा करें कि आसन की परिभाषा, जैसा कि अभी अनिल जी भी बता रहे थे आपको कि स्थिर सुखम आसनम, ये योग दर्शन का यानी योग सूत्र का जो दूसरे भाग का छियालीसवां सूत्र है, इसमें महर्षि पतंजलि कहते हैं कि बिना हिले डुले स्थिरता के साथ बिना किसी कष्ट के सुखपूर्वक एक ही स्थिति में बने रहना आसन है। यानी किसी विशेष मुद्रा, स्थिति एवं अवस्था में पहुंचना और निश्चित समय के लिए स्थिर होकर बिना कष्ट के रहना, ये भी आसन कहलाता है। लेकिन ये हठ योग में परिभाषित किया गया है, हठ योग के अनुसार ये परिभाषा है। और भी आ, कई परिभाषाएं हम इसमें देख सकते हैं आसन के विषय में। श्रीमद् भगवद गीता में श्री कृष्ण के अनुसार वो कहते हैं, कमर से गले तक का भाग सिर और गले को सीधे अचल धारण करके तथा दिशाओं को न देख केवल अपनी नासिका के अग्रभाग को देखते हुए स्थिर होकर बैठना आसन है। तो ये श्रीमद् भगवद गीता में आसन की परिभाषा दी गई है। और भी यदि हम आसन की बात करें तो स्वामी विवेकानंद कहते हैं, आसन के स्थिर होने का तात्पर्य है यानी कि स्थिर हो जाना, शरीर के अस्तित्व का बिल्कुल भान तक न होना आसन कहलाता है, ऐसा स्वामी विवेकानंद कहते हैं। व्यास भाष्य के अनुसार पद्मासन, वीरासन, भद्रासन, स्वास्तिकासन, दंडासन, ये सब स्थिर सुख यानी यथा सुख होने से आसन ही कहे जाते हैं। इससे स्पष्ट है कि आसन से शारीरिक लाभ तो स्वाभाविक ही है, लेकिन आध्यात्मिक मानसिक लाभ भी साथ-साथ मिलते हैं।
अनिल जी, आसन की जो हम बात कर रहे हैं कि आसन हमारे लिए बहुत ही लाभकारी हैं, तो आसन के लाभ के विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी। देखिए, आसन जब हम करते हैं तो आसन के द्वारा हमारे शरीर के अंतर्गत एक तो हम परिपूर्ण रूप से पूरी तरह से शिथिल हो जाते हैं। आसन हमें स्थिरता देता है, शांति देता है। आसन को करके हम फ्लेक्सिबल होते हैं और अगर हमारे शरीर के अंतर्गत स्ट्रेंथ नहीं है, स्टेमिना नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, तो आसन का बहुत ही बड़ा रोल है इसमें कि हम आसन की प्रतिदिन प्रैक्टिस करें और अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाएं।
जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये बहुत इम्पोर्टेंट है और आसन जो है इसके लाभ की विस्तृत चर्चा हम आपके साथ करेंगे। पहले हम आपको बताएं कि आसन और योग क्रियाओं में अंतर क्या है। दोनों में
जी।
थोड़ा सा अंतर है। तो आसन जो है वो स्थायी स्थिति रहने की क्रिया है और यौगिक क्रिया जो है वो स्थायी स्थिति ना होकर लगातार करते रहते हैं।
जी।
देखा भी होगा कई बार जब योग क्रिया कोई कर रहे हैं, इस तरह की हाथ पैरों को चलाना या साइकिलिंग कर रहे हैं या फिर दोनों हाथों को मुट्ठी बांध करके घुमा रहे हैं, तो ये यौगिक क्रियाएं हैं, छोटी-छोटी यौगिक क्रियाएं।
जी।
तो स्थायी स्थिति ना होकर लगातार करते रहते हैं। और आसन में स्थिति जो है हमारी स्थायी रहती है। किसी विशेष मुद्रा अवस्था या स्थिति में पहुंचना व आवश्यकता अनुसार रुकना, ये आसन की स्थिति है। कोई विशेष मुद्रा बनाई और उस अवस्था तक जब तक हम नहीं पहुंच जाते और पहुंच करके वहाँ रुके रहते हैं, तो ये हम आसन की स्थिति की बात करते हैं।
जी।
जबकि जो यौगिक क्रिया है उसमें किसी एक अवस्था विशेष में पहुंचने या रुकने की कोई बात ही नहीं है।
जी।
आसन में हम रुचि, सामर्थ्य, क्षमता को आधार न बनाकर हम कोशिश करते हैं कि आसन जहाँ तक हमारा जो उसका पोस्चर बनता है वहाँ तक हम हर हाल में पहुँचें और वहाँ रुकें। लेकिन यदि यौगिक क्रिया की बात करें तो उसमें रुचि, सामर्थ्य, क्षमता के अनुसार हमें बस करना है और करते चले जाना है। तो इस तरह ये दोनों में अंतर है और यदि हम देखें तो ये महत्वपूर्ण अंतर भी है। हम आराम से इनको जान सकते हैं, समझ सकते हैं। हम यहाँ अब आपको बताएं कि आसन कितने प्रकार के होते हैं। सामान्यतः यदि हम किसी से बात करते हैं आसन कितने प्रकार के होते हैं, तो वो उसके अनुसार अपनी जो उनकी जहाँ भी उन्होंने टेक्स्ट में पढ़ा है उसके अनुसार बात करते हैं। अनिल जी, आप जो आसन के प्रकार हैं यदि उसकी बात करें तो क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी। देखिए, आसन तो विभिन्न ग्रंथों में कई प्रकार के बताए गए हैं, लेकिन जो एक आसनों का क्रम है, समूह है, मैं उसकी चर्चा करना चाहूँगा कि हमें सबसे पहले स्टैंडिंग पोस्चर करने चाहिए कि हम खड़े होकर के आसनों का अभ्यास करें। उसके बाद सिटिंग पोस्चर करें, उसके बाद लाइंग डाउन पोस्चर करें, उल्टे लेट करके, फिर सीधे लेट करके और फिर बैलेंसिंग पोस्चर करें। तो ये आसनों का सही क्रम होगा मेरे अनुसार, जो मैंने अध्ययन किया है।
जी बिल्कुल, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा। आजकल जो आसनों के प्रकार की जब बात होती है तो विभिन्न तरीके से लोग आसन कराते हैं और जो कैटेगराइज किया है और आसानी से समझने की बात भी है, तो ये खड़े होकर किए जाने वाले, बैठकर किए जाने वाले, लेट कर किए जाने वाले, इस तरह की कैटेगरी जो है वो डिवाइड कर ली जाती है।
जी।
हम यहाँ टेक्स्ट के अनुसार यदि बात करें तो घेरंड संहिता के अनुसार आसन की व्याख्या आती है।
हाँ जी।
आसनानि समस्तानि यावन्तो जीव जन्तवः चतुर्शीति लक्षानि शिवेन विहिलानीच तेषां मध्ये विशिष्टानि षोडशनं शतं कृतं तेषां मध्ये मृत्युलोके द्वात्रिंशदासनं शुभम। यानी संसार में जितने भी प्रकार के जीव हैं, जीवों की योनियां हैं, उतने ही आसन हैं। यानी जीव योनियां चौरासी लाख मानी गई हैं, अतः आसन भी उतने ही हैं, लेकिन इनमें से जो चौरासी आसन हैं उनको श्रेष्ठ माना गया है और इन चौरासी आसनों में से भी बत्तीस आसन अति विशिष्ट और अधिक शुभ समझने चाहिए, ऐसा घेरंड संहिता में आता है। ये घेरंड संहिता के अनुसार बात है। और यदि हम बात करें कि कैटेगराइज जिस तरह से आपने बताया भी, तो आ, सबसे पहले हम बैठकर किए जाने वाले आसन की हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से आसन हैं जो बैठकर किए जा सकते हैं। आप बैठकर किए जाने वाले आसनों के बारे में कुछ अनिल जी बताना चाहेंगे?
देखिए, बैठ कर के किए जाने किए जाने वाले आसनों में सर्वप्रथम सुखासन, जो लोग पद्मासन में नहीं बैठ सकते वो सुखासन करें। पद्मासन, वज्रासन, दंडासन, ये चार मुख्य आसन हैं जो बैठ करके करने चाहिए, ध्यानात्मक पोस्चर जिसको कहा जाता है।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। सिद्धासन, सुखासन, पद्मासन और ख़ास तौर से जैसा कि अभी आपने बताया कि जिन लोगों को पहले किसी आसन की अनुभूति नहीं है या वो नहीं कर सकते या बिल्कुल न्यू है, तो उन्हें सुखासन में यानी आलती पालती मार करके बैठना चाहिए और बैकबोन सीधी रखनी चाहिए। बाकी तो जो योग इंस्ट्रक्टर आपके साथ हैं वो आपको फिर आगे के मार्गदर्शन आपको करेंगे।
जी।
तो बैठकर कई सारे आसन हैं, जैसे सिद्धासन है, पद्मासन है, वज्रासन है, गोमुखासन है, इन सबको हम बैठकर करते हैं। तो ये हमारे बैठकर किए जाने वाली आसनों की एक जो है सीरीज हो गई। इसी तरह से खड़े होकर किए जाने वाले आसन हैं।
हाँ जी।
तो जो खड़े होकर किए जाने वाले आसन हैं उनमें सबसे पहले लोग ताड़ासन करते हैं, तिर्यक ताड़ासन करते हैं, वृक्षासन करते हैं, गरुड़ासन करते हैं। तो इस तरह के जो आसन हैं ये खड़े होकर किए जाने वाले कैटेगरी के आसन हैं। और आप जब योग अभ्यास करेंगे, आपके जो इंस्ट्रक्टर हैं जो आपको मार्गदर्शन आपको देंगे, उनके अनुसार जब आप करेंगे तो निश्चित रूप से आप ये समझेंगे और कर पाएंगे। इसके साथ ही जो पीठ के बल लेट कर किए जाते हैं, क्योंकि कुछ लेट कर किए जाने वाले आसन हैं, तो इसमें दो प्रकार के ऐसे आसन हैं जो पीठ के बल लेट कर किए जाते हैं और कुछ जो हैं वो पेट के बल लेट कर भी किए जाते हैं। तो पीठ के बल लेट कर किए जाने वाले आसनों में उत्तान पादासन है, सर्वांगासन है, हलासन है, कर्णपीड़ासन है, पवन मुक्तासन है, शवासन है, बालासन है। तो इस तरह की बहुत सारी ये जो कैटेगरी है ये हमारी इस तरह के आसनों की है जिसमें कि हम लेट करके आसन करते हैं। और पेट के बल लेट कर जो किए जाने वाले आसन हैं उसमें भुजंगासन है, धनुरासन है, मकरासन है, शलभासन है, नौकासन है।
जी।
तो इस तरह की जो ये सीरीज है ये पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसनों की सीरीज में है। हम आगे चलते हैं इन आसनों के साथ ही कि जब हम यौगिक सूक्ष्म व्यायाम या यौगिक सूक्ष्म क्रियाएं कर लेते हैं तो हम आसनों की शुरुआत करते हैं।
हाँ।
कुछ आसन करते हैं और कई बार हम सीधे यहाँ सूर्य नमस्कार करते हैं।
जी।
तो सबसे पहले सूर्य नमस्कार के बारे में हम अनिल जी से जानना चाहेंगे कि सूर्य नमस्कार के विषय में क्या आप कहना चाहते हैं।
देखिए, भारतीय परंपरा रही है कि सूर्य नमस्कार, जैसा कि अभी योग दिवस पे एक चर्चा हुई थी कि हम योग दिवस पे सूर्य नमस्कार क्यों नहीं कर रहे हैं। देखिए, वो सूर्य नमस्कार इसलिए नहीं चर्चा इसलिए हुई थी क्योंकि कुछ भाई बंधुओं ने बोला था कि नहीं, सूर्य नमस्कार को अभी नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं कहता हूँ कि सूर्य नमस्कार हमें प्रतिदिन करना चाहिए, क्योंकि अभी छठ महापर्व भी था, उसमें हम सूर्य देव को अर्घ्य देते हैं। तो जब सूर्य नमस्कार करते हैं तो हमारा पूरा शरीर सूर्य नमस्कार की भांति, जैसे सूर्य हमें सूर्य देता है, प्रकाश देता है, हमारे शरीर को गर्म करता है, ऊर्जा देता है। तो जब हम सूर्य नमस्कार करते हैं तो हमारा शरीर भी पूरी तरह से ऊर्जावान हो जाता है। तो सूर्य नमस्कार के अंतर्गत जैसे कि विभिन्न प्रकार का आसनों को वर्णन किया गया है, सात आसनों को बताया गया है, बारह समूह में ये कंप्लीट होता है सूर्य नमस्कार। तो सूर्य नमस्कार तो हमें प्रतिदिन करना चाहिए, जैसा कि सर कह रहे हैं सूर्य नमस्कार के बारे में।
बिल्कुल। वैसे भी काफ़ी महत्व है सूर्य नमस्कार का, क्योंकि ऐसा माना जाता है सूर्य नमस्कार योगासनों में सर्वश्रेष्ठ है।
जी।
और सर्वश्रेष्ठ ऐसे ही नहीं है, क्योंकि इस आसन के करने से जो साधक है उसको संपूर्ण योग अभ्यास का लाभ मिल जाता है। यानी कि वो बहुत सारे आसन नहीं कर पाता और ज़्यादा बहुत कुछ करने में समर्थ नहीं है, तो यदि वो तीन जो क्रम है सूर्य नमस्कार के, यदि उनको कर लेता है तो इस तरह से उसकी जो व्यायाम की मॉर्निंग वाली जो उसकी रूटीन है वो उसकी कंप्लीट हो जाती है। यहाँ पर बताया भी गया है, आदित्य से नमस्कारान ये कुर्वन्ति दिने दिने आयु प्रज्ञा बलम वीर्यम तेजस्वतेषा चा जायते। अर्थात जो लोग प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करते हैं उनकी आयु, प्रज्ञा, बल, वीर्य और तेज बढ़ता है। तो इसमें कोई दोहराई नहीं है। ये आ, हमारे जो ग्रंथ हैं, टेक्स्ट हैं, उनसे हमें प्राप्त होता है। लेकिन आजकल तो इन पर विज्ञान बहुत तेज़ी से आ, काम कर रहा है और रिसर्च जो निकल के आ रही है उससे ये पता चलता है कि बहुत सारी जो हमारे शरीर के अंदर बीमारियां आ जाती हैं, लाइफ स्टाइल वाली जो बीमारियां हैं, वो सारी बीमारियां ऑटोमेटिकली धीरे-धीरे समाप्त हो जाती हैं और हम एकदम स्वस्थ और अपने आप को तरोताज़ा महसूस करते हैं। ऐसा वो लोग भी कहते हैं जिन लोगों ने और कुछ नहीं किया और वो केवल तीन चक्र सूर्य नमस्कार के प्रतिदिन कर रहे हैं। तो ये धीरे-धीरे करके रिसर्च आ रही है। सबसे पहले हम बताएं कि आपको सूर्य नमस्कार में निश्चित योगासनों का एक समूह है, ग्रुप है, जिसमें एक निश्चित क्रम है। ऐसा नहीं कि किसी भी आसन को आप किसी क्रम में कर सकते हैं, उसका एक निश्चित क्रम है, उसमें ही इसको किया जाता है। इसमें बारह स्थिति हैं, जिसमें सातवीं स्थिति के बाद पांचवीं स्थिति से पहली स्थिति तक वो वापस पुनरावर्तन हो जाता है। इसके अभ्यास से साधक जो है निश्चित रूप से बहुत लाभ प्राप्त करते हैं, स्वस्थ होते हैं, तेजस्वी होते हैं और स्त्री पुरुष, बाल, युवा, वृद्ध सभी इसका उपयोग कर सकते हैं। सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। सूर्य नमस्कार कई बार बहुत अच्छे विद्वान जो योगी हैं वो सूर्य नमस्कार करते हैं, तो उसमें बारह मंत्रों का उच्चारण भी वो करते हैं। प्रत्येक मंत्र में सूर्य का भिन्न भिन्न नाम लिया जाता है। हर मंत्र का एक ही सरल अर्थ है, सूर्य को मेरा नमस्कार है। सूर्य नमस्कार के बारह स्थितियों या चरणों में इन बारह मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। तो सूर्य नमस्कार में जो प्रथम स्थिति है उसको हम कहते हैं नमस्कार मुद्रा। तो नमस्कार मुद्रा अनिल जी बताएं कि किस प्रकार सबसे पहले हम नमस्कार मुद्रा की स्थिति में आते हैं।
श्वास भरते हुए हाथ ऊपर ताड़ासन की तरह सीधे खड़े हुए और धीरे धीरे दोनों हाथ वक्षस्थल के सामने हाथ जोड़े हुए या नमस्कार मुद्रा। तो ये नम, नमस्कार मुद्रा है और यहाँ हम मंत्र का भी उच्चारण करते हैं। आइए हम सूर्य नमस्कार वन बाय वन करते हैं और मंत्रों के उच्चारण के साथ हम यहाँ करेंगे। सबसे पहले ओम मित्राय नमः। द्वितीय स्थिति। ओम रवये नमः। तृतीय स्थिति। ओम सूर्याय नमः। चतुर्थ स्थिति। ओम भानवे नमः। पंचम स्थिति। ओम खगाय नमः। षष्ठम स्थिति। ओम पूष्णे नमः। सप्तम स्थिति। ओम हिरण्यगर्भाय नमः। अष्टम स्थिति। ओम मारीचाय नमः। नवम स्थिति। ओम आदित्याय नमः। दसम स्थिति। ओम सवित्रे नमः। एकादश स्थिति। ओम अर्काय नमः। द्वादश स्थिति। ओम भास्कराय नमः। इस प्रकार आप बारह मंत्रों के साथ सूर्य के सभी स्थितियों में ये मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं और हर स्थिति में अपना ध्यान अपने आप पर केंद्रित रखें। उस ध्यान को अपने शारीरिक जो आपका पोस्चर है, जो आपकी आसन की स्थिति है, उस पर पूरी तरह से एकाग्रता बनाए रखें। तो ये सूर्य नमस्कार की बहुत बहुत महत्वपूर्ण स्थिति है और जैसा कि अभी बताया, अनिल जी भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभकारी है सूर्य नमस्कार। जो लोग योग अभ्यास में केवल सूर्य नमस्कार भी करते हैं और पूरी तरह से ध्यानस्थ होकर के, ध्यान से तात्पर्य यही है कि हमारा जो ध्यान है वो शारीरिक पॉस्चर पर ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि योग में ये कहा जाता है मन और शरीर दोनों का आपस में मिलन, और जब मन और शरीर का मिलन होता रहेगा तो धीरे-धीरे निश्चित रूप से आपकी एक स्थिति ऐसी आएगी कि आपकी जो आत्मा है वो भी उसके साथ मिल जाएगी, और इसी का नाम योग है। यानी शरीर, मन, आत्मा का मिलन योग है, इसको हम योग कहते हैं। और अंत में जो स्थिति बनेगी वो धारणा से ध्यान और ध्यान से समाधि, जो कि योग का परम लक्ष्य है। हम सूर्य नमस्कार के कुछ जो विशेष लाभ हैं उनकी बात हम अनिल जी से करते हैं कि अनिल जी, यदि सूर्य नमस्कार लगातार किया जाए तो आप तो एक इंस्ट्रक्टर रहे हैं और आप तो जानते हैं कि बहुत सारे लोगों को आप करा भी रहे होंगे कि जो केवल सूर्य नमस्कार ही करते हैं तो उसके करने से उनको कितना जो है उसका लाभ मिल पाता है।
जी। जी। देखिए, अगर हम प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करते हैं, जो केवल सूर्य नमस्कार करते हैं उन्होंने तो बिल्कुल अपना एक बना लिया कि मुझे इक्यावन सूर्य नमस्कार करना है या 108 चक्र करने हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जो स्टार्टिंग के जो साधक है वो 11 करते हैं, 21 करते हैं। तो आप उसको एक फ़्लो में करें, उसको एक रिदम के साथ करें, शुरू में सहजता पूर्वक करें, फिर धीरे धीरे जब फ्लो बनता जाए आपका सूर्य नमस्कार का, तो उस फ्लो में गति को थोड़ा सा तीव्र कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा भी तीव्र नहीं, मध्यम गति के साथ सूर्य नमस्कार को कर सकते हैं। सूर्य नमस्कार जब हम कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद हम थोड़ा सा शवासन करते हैं, और शवासन करने के बाद जो हमें आनंद आता है तब हमें पता चलता है कि हाँ, वास्तव में सूर्य नमस्कार के द्वारा हमारा मन, हमारी इंद्रियाँ, हमारा शरीर पूरी तरह से शांत स्वस्थ हो गया है।
जैसा कि अभी आपने बताया कि लोग जब साधक सूर्य नमस्कार करते हैं तो लगातार वो करते हैं, ग्यारह चक्र करते हैं, इक्कीस चक्र करते हैं।
जी।
यहाँ ये स्पष्ट करना बहुत आवश्यक होगा कि कितने चक्र सही मायने में एक साधक को करने चाहिए।
देखिए, अगर आप प्रतिदिन योग करते हैं तो उसमें 12 चक्र मिनिमम ज़रूर करें सूर्य नमस्कार का, क्योंकि अगर आप एक चक्र दो चक्र करेंगे तो सूर्य नमस्कार को समझ नहीं पाएंगे, वो पता नहीं चल पाएगा कि आपने सूर्य नमस्कार किया तो उसका क्या लाभ हुआ। जब तक आप उसको छः चक्र बारह चक्र नहीं करते हैं तब तक उसकी जो अहमियत है उसको नहीं जान पाएंगे।
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि सूर्य नमस्कार बहुत इम्पोर्टेंट है और एक यदि हम इसकी लाभ की बात करें तो वास्तव में पूर्ण व्यायाम है जो संपूर्ण शरीर को पूर्ण आरोग्यता प्रदान करता है। शरीर के सभी अंगों, प्रत्यंगों, बलिष्ठ और इनको निरोगी बनाता है। हमारी जो मेरुदंड है, बैकबोन और कमर को दोनों को फ्लेक्सिबल बनाता है और जो विकार आते हैं उनको भी दूर करता है। साथ ही उदर, आंत्र, आमाशय, अग्न्याशय, हृदय, फेफड़े इन सभी को स्वस्थ करता है जो हमारे इंटरनल ऑर्गन्स हैं, और समस्त शरीर में जो रक्त संचार है उसको भी सुचारू रूप से चलाता है। शरीर के सभी अंगों को जो जैसे मांसपेशियां हैं उनको भी पुष्ट करता है, सुंदर बनाता है और सुंदरता प्रदान करता है। वास्तव में शरीर का जो मोटापा कम करने में भी इसका एक अहम रोल है। जो लोग जैसा अभी आप बता रहे हैं कि ये करना चाहिए और करने से काफ़ी कुछ लाभ होते हैं, तो मोटापा कम करने में भी काफ़ी कुछ सहायक होता है। बल, तेज, ओज की वृद्धि करता है, मानसिक शांति इससे हमें प्राप्त होती है। और जो इसका सबसे बड़ा जो गुण है वो ये है कि सहज और सर्व सुलभ है। इसको यदि हम देखें तो शुरू करने से पहले बहुत ज़्यादा कोई विशेष खर्चे की आवश्यकता नहीं है। जैसे लोग योगासन नहीं करते, जिम जाना पसंद करते हैं तो वो जिम जाते हैं तो वहाँ तो कुछ खर्चा होता है, कहीं ना कहीं व्यायाम आप करने जाते हैं तब भी कुछ ना कुछ आपको करना पड़ता है। लेकिन ये तो आसन, सूर्य नमस्कार ये ऐसी योग की अभ्यास हैं जिनको आप अपने खुले स्थान पर घर में जहाँ बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं और जहाँ साफ़ सुथरा एकाग्र चित्त करने वाला जहाँ आपका कोई ऐसा रूम है, हॉल है, बरामदा है या घास के मैदान है, तो समय और ऋतु के अनुसार इनको हम आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। जो दृढ़ इच्छा शक्ति वाले लोग जो हैं वो आसानी से इनको करें तो इसका एक विशेष रूप से लाभ मिलता है। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि बच्चे ही कर सकते हैं या केवल जवान ही कर सकते हैं। ये जो आसनों का ग्रुप है सूर्य नमस्कार, इसको सभी बूढ़े, जवान और स्त्री पुरुष, बच्चे, अमीर गरीब सभी कर सकते हैं। तो ये आसानी से सुलभ होने वाला, सर्व सुलभ होने वाला सूर्य नमस्कार है। तो साथियों, आपने ये जाना कि जो आसन है वो वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण है और आसन के साथ साथ जो सूर्य नमस्कार है वो भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आसन कैसे किए जाएं, किस तरह से किए जाएं, इसकी जानकारी आपको जो हमारा अभ्यास है, जो अभ्यास पुस्तक आपकी है उसमें जो प्रयोग संख्या के अनुसार आप देखेंगे उसमें बताया गया है। और आपको जो चल रही होगी चर्चा, अभ्यास जहाँ हो रहा होगा वहाँ आपको कराया भी जा रहा होगा, तो निश्चित रूप से आप उसका लाभ देख पा रहे होंगे और हर आसन को आप बड़ी सुलभता और तन्मयता से आप कर रहे होंगे।
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जब आप आसन करते हैं तो अपने जो वहाँ के इंस्ट्रक्टर हैं उनसे कुछ सावधानियाँ और उनके लाभ और समय, और वैसे तो समय के साथ साथ वो ये सब चर्चा करेंगे ही, आपको जो प्रधान आपकी होनी चाहिए, ड्रेस कैसी होनी चाहिए, इस पर भी वो पहले आपको बता चुके होंगे। तो आप उनसे ये समझ भी लें, जान भी लें, तो निश्चित रूप से आपको इसकी जो एक गरिमा है, इसकी जो सीमा है, उसको आप ठीक से समझ पाएंगे और जान पाएंगे। हमारे साथ इस कार्यक्रम में जो आसन से संबंधित आपसे जो बातचीत की उसमें अनिल जी जुड़े, अनिल आर्या जी, जो कि बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम कराते हैं इनके अमिटी यूनिवर्सिटी में, जो आसन वगैरह जो कराते हैं। तो मैं उनका यहाँ बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि उन्होंने आकर के हमारे साथ में वो जुड़े और एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम हमें लगा।
धन्यवाद।
और मुझे उम्मीद है कि आप सबको भी ये कार्यक्रम बहुत पसंद आया होगा, जो आसन का हमारा कार्यक्रम है। इसी कार्यक्रम में आप अगली जो यूनिट है उसमें प्राणायाम की चर्चा हम आपके साथ करेंगे। तब तक के लिए हम इसके लिए विदा लेते हैं। नमस्कार।
नमस्कार।